आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि कैसे आप घर बैठे अपने मोबाइल से अपना एक नया Voter Id Card apply कर सकते हैं। एक नया Voter Id Card apply करने के लिए आपकी उम्र कम से कम 18 साल होनी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आप यहाँ ऊपर सर्च बार में लिखेंगे वोटर हेल्पलाइन। जैसे ही आप वोटर लिखिएगा तो यहाँ पे नीचे में आप देख पा रहे होंगे वोटर हेल्पलाइन लिखा हुआ एक एप्लीकेशन आ गया है। तो चलिए हम इस पे, ठीक है, इस पे क्लिक कर देते हैं। उस पर क्लिक करते ही आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके सामने वोटर हेल्पलाइन की एप्लीकेशन आ जाएगी। यहाँ पे आपको बता दें कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया यानी कि ECI की ऑफिशियल एप्लीकेशन है। तो सिंपली आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें। यहाँ पे आपको बता दें कि ऑलरेडी अगर आपने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रखा है तो आप उसे अपडेट कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पे इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल करने के बाद जब आप इस एप्लीकेशन को ओपन कीजिएगा तो आपके सामने यहाँ पे डिस्क्लेमर आएगा, तो आप इसे रीड कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे I agree का बटन दिखेगा, तो आप इस I agree के बटन पे टिक आउट करेंगे। यहाँ पे टिक आउट करने के बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आपके सामने अब यहाँ पे इस तरह का पेज ओपन होगा, तो यहाँ पे आपसे अब लॉगिन करने बोला जा रहा है। तो आप चाहे तो यहाँ पे लॉगिन कर भी सकते हैं, वरना आप नीचे यहाँ पे स्किप लॉगिन पे क्लिक करके बिना लॉगिन किए ही इस एप्लीकेशन को यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे अपना एक नया Voter Id Card बनाने के लिए आपको दिख रहे पहले ऑप्शन यानी कि फॉर्म्स के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप यहाँ अप्लाई ऑनलाइन न्यू के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ आप न्यू वोटर रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे। आपके सामने अब यहाँ पे ये छोटा सा बॉक्स ओपन होगा, तो इस बॉक्स में आपसे यहाँ पे आपका नाम मांगा जाएगा। तो जो भी आपका नाम है आप यहाँ पे अपना नाम इंटर कर दें। नेम को फिल करने के बाद आप सिंपली यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। आपके सामने अब यहाँ पे इस तरह का पेज आएगा, तो इस पेज में आप यहाँ पे नीचे देखेंगे, यहाँ नीचे दिया रहेगा let's start, तो आप सिंपली let's start के बटन पे क्लिक करेंगे। आपसे अब यहाँ पे पूछेगा are you applying for the voter ID first time, क्या आप voter ID card first time apply कर रहे हैं। तो आप यहाँ पे यस पे क्लिक करके और सिंपली यहाँ पे नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपसे अब यहाँ पे पूछ रहा है are you citizen of India, क्या आप भारत के नागरिक हैं। तो आप सिंपली जैसे यहाँ पे यस पे टिकट है वैसे रहने दें। उसके बाद आप नीचे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपके सामने अब यहाँ पे ये फॉर्म ओपन हो जाएगा। तो इस फॉर्म में सबसे पहले आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप किस राज्य या फिर किस यूनियन टेरिटरीज से आते हैं, तो आप अपने राज्य या फिर यूटी का नाम यहाँ से इस लिस्ट से सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना है। तो डेट ऑफ बर्थ फिल करने के लिए आप यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ वाले कॉलम पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने कैलेंडर ओपन होगा, तो यहाँ से आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, आप सिलेक्ट कर लेंगे।
थर्ड कॉलम में आपसे यहाँ पे बोला जा रहा है select date of birth document, मतलब कि आप अपना यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ दे रहे हैं उसका आपको एक प्रूफ देना होगा, ठीक है। तो उसके लिए आप यहाँ पे टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ बता दें कि आप प्रूफ के तौर पे Aadhaar card, birth certificate, marksheet, Indian passport, PAN card, driving licence, यानी कि इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। उसके बाद फोर्थ नंबर पे यहाँ पे ऑप्शन है अपलोड your relevant document, मतलब कि आप प्रूफ के तौर पे अपना जो भी डॉक्यूमेंट दीजिएगा उसे आपको अपलोड भी करना होगा। आपको यहाँ पे बता दें कि अपने डॉक्यूमेंट को अपलोड करने के लिए आप चाहें तो डायरेक्ट अपने फ़ोन से फोटो क्लिक करके भी अपलोड कर सकते हैं, और नहीं तो यहाँ पे डिजी लॉकर के दिए गए ऑप्शन पे क्लिक करके डायरेक्ट डिजी लॉकर से फेच भी कर सकते हैं। चलिए, हमने यहाँ पे ऑलरेडी अपने फ़ोन में डॉक्यूमेंट का फोटो क्लिक करके रखा हुआ है, तो चलिए हम यहाँ पे नीचे अपलोड के बटन पर क्लिक करके अपने उस डॉक्यूमेंट को अपलोड कर लेते हैं। अपलोड करने के लिए आपको यहाँ बता दें कि आप अपने फाइल को JPEG या फिर JPG में अपलोड कर सकते हैं। साथ ही आपको यहाँ पे अपलोड की मैक्सिमम साइज 2 MB देखने को मिल जाती है। साथ ही यहाँ पे एक बात और, यहाँ पे आपको बता दें कि आप प्रूफ के तौर पे अपना जो भी डॉक्यूमेंट देंगे आपको अपने उस डॉक्यूमेंट का यहाँ पे नंबर भी इंटर करना होगा। जैसे कि अगर आप प्रूफ के तौर पे अपना पैन कार्ड देते हैं तो आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर, आधार कार्ड देते हैं तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर इंटर करना होगा। यहाँ पे इस पेज में सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद अब आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट करते ही आप यहाँ पे देखेंगे कि आपके सामने अब ये पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना एक फोटो अपलोड करना होगा। आपको यहाँ बता दें कि फोटो को अपलोड करने के लिए आप यहाँ अपलोड पिक्चर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करते ही आपके सामने आपकी गैलरी ओपन हो जाएगी। तो जहाँ पे भी आपका फोटो रखा हुआ हो आप अपना फोटो अपलोड कर लेंगे। तो यहाँ पे अपना फोटो अपलोड करने के बाद अब आपको नीचे में यहाँ पे जेंडर को सिलेक्ट करना है कि आप मेल है या फिर फीमेल, आप जो भी है आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम इंटर करना होगा। यहाँ पे आपको बता दें इंटर your name में आपको अपना फर्स्ट नेम इंटर करना है। अपने फर्स्ट नेम को इंटर करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे में अपने नाम को रीजनल लैंग्वेज में भी टाइप करना है। यहाँ पे आपको बता दें कि रीजनल लैंग्वेज में ऑटोमेटिक ट्रांसलेट हो जाएगा, आपको यहाँ पे कुछ करने की जरूरत नहीं रहेगी। जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाते हैं, तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि हमने कैंडिडेट के फर्स्ट नेम को इंटर कर लिया है। उसके बाद आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। नीचे आपको यहाँ पे ब्लू कलर का एरो दिख जाएगा, तो आपको सिंपली यहाँ पे इस ब्लू कलर के एरो पे टिक आउट करना है। जैसे इस पे आप टिक आउट कीजिएगा तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि ऑटोमेटिक रीजनल लैंग्वेज में नाम ट्रांसलेट हो गया है। अगर आपको यहाँ पे लगता है कि इसने सही से आपके नेम को रीजनल लैंग्वेज में यहाँ पे कन्वर्ट नहीं किया है तो आप गूगल इनपुट टूल का हेल्प ले सकते हैं। उसकी हेल्प से आप अपने नेम को सही से लिख सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सरनेम इंटर करना है, यानी कि आपका जो भी लास्ट नेम है आप यहाँ पे इंटर करेंगे।
लास्ट नेम इंटर करने के बाद एक बार फिर से आप यहाँ दिख रहे एरो पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप इस एरो पे क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ऑटोमेटिक इसने आपके लास्ट नेम को भी रीजनल लैंग्वेज में कन्वर्ट कर दिया है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना एक मोबाइल नंबर इंटर करना होगा। यहाँ पे मोबाइल नंबर इंटर करने के बाद आप यहाँ पे अपना एक ईमेल आईडी इंटर करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी इंटर करने के बाद अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि क्या आपके अंदर किसी भी तरह की कोई डिसेबिलिटी है। अगर है तो वो आप यहाँ से चूज करेंगे और अगर नहीं है तो आप सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब इस पेज में आपसे आपके एक रिलेटिव का नाम पूछा जाएगा, तो आपको यहाँ पे अपने एक रिलेटिव का नाम इंटर करना है। यहाँ पे आपको बता दें कि रिलेटिव में आपके फादर, मदर, हस्बैंड या फिर कोई और हो सकते हैं। जैसे कि अगर आप यहाँ पे अपने फादर का नाम इंटर करेंगे तो आप यहाँ पे फादर पे टिक आउट करेंगे। वहीं अगर आप यहाँ पे अपने मदर का नाम इंटर करते हैं तो आपको यहाँ पे मदर के ऑप्शन पे टिक आउट करना होगा। अगर आप हस्बैंड का नाम इंटर करती हैं तो आपको यहाँ पे हस्बैंड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। वैसे ही आप किसी और का नाम यहाँ पे इंटर कर रही हैं या फिर कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे अदर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आप सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। इस पेज में अब आपसे आपका करंट एड्रेस पूछा जा रहा है, तो आप इस पेज में अपना करंट एड्रेस फिल करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको अपना हाउस नंबर इंटर करना है। उसके बाद यहाँ पे आप अपने स्ट्रीट, एरिया या फिर लोकेलिटी का नाम देंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको अपने टाउन या फिर विलेज का नाम देना है। उसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको अपना पोस्ट ऑफिस इंटर करना है। आपका जो भी पोस्ट ऑफिस है आप यहाँ पे लिखेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे पिन कोड इंटर करना होगा। ऊपर में यहाँ पे अपना सारा डिटेल फिल करने के बाद अब आपको यहाँ पे अपना एरिया सिलेक्ट करना है कि आप जहाँ रहते हैं वो सिटी है, टाउन है या फिर विलेज है। उसके बाद नीचे आपको यहाँ पे अपने राज्य का नाम सिलेक्ट करना है, ठीक है। जैसे कि मेरा ऑलरेडी सिलेक्ट है बिहार, हम इसे रहने देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे स्क्रॉल करेंगे। अब आपको यहाँ पे अपने डिस्ट्रिक्ट और यहाँ पे अपने असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी का नाम इंटर करना होगा। ऊपर में यहाँ पे अपना सारा एड्रेस फिल करने के बाद अब आपसे यहाँ पे एक एड्रेस प्रूफ मांगा जाएगा। तो एड्रेस प्रूफ देने के लिए आप यहाँ टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपको यहाँ पे बता दें कि एड्रेस प्रूफ के तौर पे आप Aadhaar card, birth certificate, marksheet, Indian passport, PAN card, driving licence, इसमें से कोई भी एक डॉक्यूमेंट दे सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमने एड्रेस प्रूफ के तौर पे आधार कार्ड सिलेक्ट किया है, ठीक है। तो अब हमें अपने उस आधार कार्ड को अपलोड भी करना होगा। तो आपको यहाँ बता दें कि अपलोड करने के लिए आप यहाँ अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अपलोड करने से पहले आपको यहाँ पे एक बात बता दें कि आप अपना जो भी डॉक्यूमेंट देंगे आपको यहाँ पे उसका नंबर भी इंटर करना होगा। अपने डॉक्यूमेंट को अटैच करने के बाद अब आप यहाँ नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। आपके सामने अब यहाँ पे डिक्लेरेशन का पेज ओपन हो जाएगा। तो इस पेज में अब आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आप जो एड्रेस दिए हैं उस एड्रेस पे आप कब से रह रहे हैं। तो यहाँ पे आपको बता दें कि आप जब से भी रह रहे हैं आप इस पे क्लिक करके, ठीक है, यहाँ पे कैलेंडर ओपन हो जाएगा, आप डेट सिलेक्ट कर लें। यहाँ पे आपको बता दें कि अगर आप जन्म से रह रहे हैं तो आपको यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपना नाम और यहाँ पे प्लेस इंटर करना है। उसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है।
आपके सामने अब यहाँ पे आपकी फॉर्म की कंप्लीट प्रीव्यू आ जाएगी, तो आप एक बार अच्छे से चेक कर लें कि आपने जो भी फिल किया है वो सही है या नहीं। अगर आपको लगता है कि इसमें कहीं पे कोई मिस्टेक है तो आप यहाँ पे ऊपर दिए गए कट के ऑप्शन पे क्लिक करके इसे कट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप नीचे दिए गए रेड कलर के इस बैक के ऑप्शन पे क्लिक करके अपने फॉर्म को फिर से सही से फिल कर सकते हैं। चलिए, हमें लगता है कि हमने अपने फॉर्म को बिल्कुल सही से फिल किया है, हमने यहाँ पे सारा चीज़ चेक कर लिया है। अब हम स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे। नीचे जाने के बाद हमें यहाँ पे कंफर्म के बटन पे क्लिक कर देना है। तो फाइनली आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। यहाँ पे आपको सबमिटेड डेट के साथ साथ रेफरेंस आईडी भी देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ बताएं कि आप इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लें, क्योंकि बाद में जब कभी भी आप अपने इस फॉर्म का स्टेटस चेक करेंगे तो आपको इसी रेफरेंस आईडी की ज़रूरत पड़ने वाली है। इस रेफरेंस आईडी के थ्रू आप अपने फॉर्म का स्टेटस चेक कर सकते हैं। अपने एप्लीकेशन को सबमिट करने के बाद अब आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक बार जब आप अपना Voter Id Card apply कीजिएगा तो एक नया Voter Id Card बनने में 3 महीने तक का टाइम लग सकता है। और जब आपका Voter Id Card बन जाएगा तो बाई पोस्ट आपके घर पे सेंड कर दिया जाएगा। लास्ट में अब आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने Voter Id Card का स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो स्टेटस को चेक करने के लिए आपको यहाँ नीचे दिख रहा है एक्सप्लोर के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ स्टेटस ऑफ एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद अब आपसे यहाँ पे आपका रेफरेंस आईडी मांगा जाएगा, तो वो रेफरेंस आईडी आप यहाँ पे डाल के और ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे इस पे आप क्लिक कीजिएगा तो अभी आपके फॉर्म का क्या स्टेटस है वो शो कर जाएगा।